Guys welcome back to NB Learning. हम कर रहे हैं इस्माइल आबाद की बुक एसआई सिस्टम TRIGONOMETRY का चैप्टर कर रहे हैं। आज का हमारा सवाल है कि एक शख्स है जो कि एक चिमनी को ज़मीन से दो मकामात से देखता है, यानी कि दो डिफरेंट लोकेशन से चिमनी को देखता है और दो ज़ाविये बनाता है। ज़ाहिर बात है जब लोकेशन चेंज हो जाएगी तो ज़ाविया भी चेंज हो जाएगा। तो तीस और चालीस डिग्री का ज़ाविया बनाता है ज़मीन के साथ, और उसके ये कहता है कि वो जो दो पोजीशन है, जिस पोजीशन से उस बंदे ने उस चिमनी को देखा है, उन दो लोकेशंस के दरमियान फासला जो है वो पचास मीटर हो, तो हमने चिमनी की जो है वो लंबाई मालूम करनी है, यानी कि वो चिमनी कितनी ऊंची है वो हमने वो निकालना है। तो बुक में तो उर्दू में लिखा हुआ था, तो मैंने इसको थोड़ा इंग्लिश में लिखने की कोशिश की है क्योंकि उर्दू में करने में थोड़ा डिफ़िकल्टी पेश आती है बाज़ लोगों को। तो ये ट्रायंगल मैंने बनाई है, इसका ऊपर वाला कोना ए नहीं लिखा हुआ, लेकिन अगर आप ए लिख लीजिएगा ए। तो इस शक्ल के मुताबिक सबसे पहले हम टेन लेंगे, टेन फोर्टी। अच्छा, इसमें जो पहली ट्रायंगल है इसमें दो ट्रायंगल मर्ज हैं। एक ट्रायंगल वो है जिसमें चालीस डिग्री का एंगल बन रहा है और एक ट्रायंगल वो है जिसके साथ तीस डिग्री का एंगल बन रहा है। तो हम सबसे पहले चालीस वाली को लेते हैं। तो टेन फोर्टी अगर हम लेंगे तो हमारे पास आ जाएगा अमूद बटे कायदा, और अमूद हमारा क्या है ए बी, और बेस क्या है या कायदा क्या है वो बी सी है। तो टेन फोर्टी आ जाएगा A B over B C. इसी तरह हम जो अब दूसरी ट्रायंगल है उसको ले लेते हैं। ये ट्रायंगल मैंने अलग अलग करके भी बनाई हुई है, नीचे आप देख सकते हैं। इस तरह हम दूसरी ट्रायंगल लेते हैं जो कि हमारी बड़ी ट्रायंगल होगी जिसका थर्टी डिग्री एंगल बनेगा। तो जब दूसरी ट्रायंगल लेंगे उसका हम टेन लेंगे तो इसमें टेन थर्टी आएगा क्योंकि एंगल थर्टी दिया हुआ है दूसरी ट्रायंगल में। तो टेन थर्टी बराबर हो जाएगा अमूद बटे कायदा के बराबर ही होगा, यानी कि A B over B C के बराबर होगा। लेकिन इसमें एक चीज़ और ऐड होगी, वो ये कि इसमें फिफ्टी ऐड करेंगे। वो इसलिए ऐड करेंगे क्योंकि सी और डी के दरमियान जो फासला है, यानी कि वो दो पोजीशन जिस पोजीशन से उस बंदे ने चिमनी को देखा है, उन दो पोजीशंस के दरमियान फासला जो है वो पचास मीटर है। आप सपोज़ कर लें कि पहली पोजीशन जिससे उसने देखा वो सी है और दूसरी पोजीशन जिससे उसने देखा वो डी है, और इन दोनों का फासला जो है पचास मीटर है। तो हम पचास जो है इसमें जमा करेंगे, जो इसकी बेस है या कायदा है उसमें पचास आप जमा करेंगे। अब हमने इन दोनों इक्वेशंस को डिवाइड कर देना है। जब आप इसको डिवाइड करेंगे तो tan forty over tan thirty आ जाएगा, A B over B C, और ज़ाहिर बात है आप डिवाइड कर रहे हैं तो नीचे वाली जो रकम बटे वाली है वो उलट जाएगी। तो उलट जाएगी, उलटने के बाद देखें ए बी ए बी से कैंसिल हो जाएगा, तो आपके पास क्या बचेगा, Fifty plus B C dividing by B C. Tan forty की वैल्यू कैलकुलेटर से निकाल लें, टेन थर्टी की वैल्यू कैलकुलेटर से निकाल लें, फिर इनको आप क्रॉस मल्टीप्लाई कर लें। जब क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो आप दोनों बी सी को एक तरफ ले आएँ, फिर बी सी कॉमन ले लें। जब कॉमन लेंगे तो आपके पास one point four five three two आ जाएगा। फिर इसमें से आप एक वो माइनस करेंगे तो आपके पास इस तरह सिंप्लीफिकेशन करके आखिर में जब आप डिवाइड करेंगे तो बी सी आपके पास आ जाएगा एक सौ दस इशारिया तीन मीटर। ठीक है जी, ये हमारे पास फासला आ गया बी सी। अब उसने हमें सी और डी का फासला तो उसने हमें ऑलरेडी दिया हुआ था, हमने मालूम किया है बी और सी। देखें जी, बी से सी तक का फासला हमने मालूम कर लिया है, सी से डी उसने हमें दिया हुआ है। तो इसका मतलब हमने इसकी जो टोटल बेस है या इसकी जो टोटल जिसको कायदा कहते हैं या इसको हम सवाल के हिसाब से देखें तो ये उस बंदे का टोटल डिस्टेंस है उस चिमनी के सा, साथ, यानी कि जिस चिमनी को उस बंदे ने देखा है वो कितने फासले से देखा है, मैक्सिमम कितने फासले से देखा है, एक सौ दस इशारिया तीन मीटर मैक्सिमम फासले से देखा है, जो इसकी पहली पोजीशन है। उसके बाद दूसरी पोजीशन के लिए उसने वो तो उसने हमें बताया हुआ है कि पहली और दूसरी का जो डिस्टेंस है वो पचास मीटर का फ़र्क है। इसी में से अगर आप पचास माइनस करेंगे तो आपको पता लग जाएगा कि उसने उसने पहली पोजीशन से कितनी दूर थी पहली पोजीशन और दूसरी पोजीशन कितनी दूर थी। तो खैर हमने बी सी निकाल लिया है, बी सी यानी कि हमने कायदा निकाल लिया है। अब हमने क्या करना है, अब हम लगाएंगे टेन टेन फोर्टी। अब टेन फोर्टी है, अब हमने मालूम क्या करना है, अमूद मालूम करना है, यानी अमूद क्या शो कर रहा है, हमारी जो चिमनी की ऊंचाई है या उसकी हाइट है उसको शो कर रहा है। यानी कि अब हमने ए बी निकालना है। सिंपली आप अगर ट्रायंगल में देखें तो हमने ए बी को निकालना है और ए बी क्या है, चिमनी की हाइट है। तो हम चालीस डिग्री ज़ाविये वाली एंगल ले लेंगे, आप थर्टी वाली भी ले सकते हैं क्योंकि अमूद तो दोनों का कॉमन ही है, अमूद तो चेंज हुआ नहीं है, यानी कि चिमनी की हाइट तो चेंज नहीं हुई और लोकेशन सिर्फ चेंज है। आप थर्टी एंगल वाली ले लें या आप फोर्टी वाली ले लें, तो यहाँ पे हम फोर्टी वाली ले लेते हैं। तो टेन फोर्टी बराबर आ जाएगा अमूद बटे कायदा। अमूद क्या है ए बी और कायदा क्या है बी सी। बी सी हमने निकाल लिया है, एक सौ दस है। बी सी की वैल्यू आप पुट कर दें, टेन फोर्टी की वैल्यू कैलकुलेटर से निकालें, फिर आप इनको जो है जब आप इनको मल्टीप्लाई करेंगे एक सौ दस को आप उसके साथ टेन फोर्टी के साथ, तो आपके पास आ जाएगा ए बी आ जाएगा ninety two point five six metre. अब ये क्या है हमारी, ये हमारी ए बी क्या है, ये हमारी चिमनी की हाइट है, यानी कि उस चिमनी की हाइट है जिसको बंदे ने ज़मीन से दो मुख्तलिफ लोकेशन से देखा है।
तो इसमें आप थोड़ी सी एक करेक्शन कर लें, टेन फोर्टी बराबर है ए बी ओवर एक सौ दस इशारिया तीन। तो इसमें मैंने डिवाइड किया हुआ है, लेकिन ये डिवाइड नहीं होगा, ये मल्टीप्लाई होगा, टेन फोर्टी मल्टीप्लाई बाय एक सौ दस इशारिया तीन। तो काइंडली आप इसको करेक्ट कर लें, टेन फोर्टी मल्टीप्लाई बाय एक सौ दस इशारिया तीन एक। तो आपके पास फाइनल आंसर जो आएगा ए बी या चिमनी की हाइट आ जाएगी ninety two point five six metre. तो ये था आज का हमारा सवाल, और TRIGONOMETRY के क्वेश्चन हमारे पास पूरे हो चुके हैं। और ये सवाल थोड़ा सा उर्दू में था तो मैंने सोचा कि इसको थोड़ा क्लियर करके लिखते हैं। तो इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर के साथ।